Hey guys, welcome back to the channel. So आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं पांच ऐसे मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में आपको बताने वाला हूं जिनको यूज़ करके आप अपनी आर्ट की प्रैक्टिस की जो तरक्की है उसको दस गुना तक बढ़ा सकते हैं। तो चलिए without further ado let's move to the point और बात करते हैं कौन से हैं ये पांच main points. Okay, so start करते हैं पॉइंट नंबर फाइव से। Too much information can be a disadvantage. अब डिसएडवांटेज किस तरीके से हो सकती है? मान लीजिए आप एक बिगिनर Artist हैं और आप इंटरनेट पर जाते हैं तो आपके सामने बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है, लेकिन आपको ये नहीं मालूम उसमें से कि सही क्या है और गलत क्या है। मीन्स कि उस इन्फॉर्मेशन में से कितनी इन्फॉर्मेशन आपको सही मिल रही है और कितनी आपको गलत मिल रही है। तो इस चीज़ के सोल्यूशन के लिए आपको एक चीज़ करनी है कि आप एक रिलायबल सोर्स ढूंढिए जहाँ पर आपको लग रहा है कि भाई हाँ मुझे यहाँ से सही इन्फॉर्मेशन मिल रही है, आप उसको फॉलो कीजिए। और इसका दूसरा डिसएडवांटेज ये है कि मान लीजिए आप Oil painting करना चाहते हो तो आप Oil painting करने से पहले, स्टार्ट करने से पहले आप क्या करते हो, आप यूट्यूब पर या फिर कहीं और आप जाते हो तो आप बहुत सारी वीडियोस देखते हो उस Oil painting के बारे में, तो आप इन्फॉर्मेशन गैदर करना स्टार्ट कर देते हो। लेकिन इवेंचुअली वो इन्फॉर्मेशन आपके लिए एक डिसएडवांटेज बन जाती है। क्यों? क्योंकि वो इन्फॉर्मेशन आपके ऊपर हावी हो जाती है। हावी इसलिए हो जाती है कि आप सोचते हो कि यार मुझे ये चाहिए Oil painting के लिए, मुझे वो चाहिए, मेरे पास पैलेट नाइफ नहीं है तो मैं Oil painting स्टार्ट नहीं करूँगा, मेरे पास लिनसीड ऑयल नहीं है तो मैं Oil painting स्टार्ट नहीं करूँगा। तो इस तरह की सत्तर चीज़ें आपको फिर Oil painting करने से रोक देती हैं, क्योंकि आपको पता चल गया कि भाई Oil painting करने के लिए तो ये ये चीज़ें चाहिए। जबकि मेरी राय ऐसी है कि अगर आपका मन किया कि मुझे Oil painting स्टार्ट करनी चाहिए तो उसी टाइम पे जो भी आपके पास अवेलेबल रिसोर्सेज हैं, चाहे एक ब्रश और एक कलर हो, उसी के साथ आप स्टार्ट कर दीजिए। आपके पास Canvas है नहीं है कोई बात नहीं, पेपर पे कर दीजिए, कुछ तो एक्सपेरिमेंट करके देखिए, कुछ आपको नया मिलेगा, वो नेचुरल होगा, वो एकदम से आपका खुद का होगा, पर्सनल एक्सपीरियंस होगा। लेकिन जब आप बाहर से आउटसोर्स करके इन्फॉर्मेशन लेते हो वो आपके ऊपर हावी होने लगती है, स्पेशली अगर आप एक बिगिनर हैं तो। इसी के साथ हम लोग बढ़ते हैं पॉइंट नंबर फोर की तरफ, लर्न टू से नो। अब जब आप आर्ट फील्ड में हैं या फिर आप Drawing अच्छी बनाते हैं तो आपके पास बहुत सारे लोग आएंगे कि यार ये बना दीजिए, वो बना दीजिए, मेरा पोर्ट्रेट बना दीजिए, मेरा प्रोजेक्ट बना दीजिए, इस तरह के आपके पास बहुत सारे लोग आएंगे। तो मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आपको उन्हें रूडली मना कर देना कि भाई मैं नहीं बनाता तेरा काम, और ये मैं फ्री की बात कर रहा हूँ, तो आपको रूडली उन्हें मना नहीं करना, आप उनसे प्यार से मना कर दीजिए। और उसके बाद भी if they mind then you don't mind, relax. लेकिन अगर आप अभी से इस चीज़ को अडेप्ट नहीं करते हैं, अभी से आप नहीं बोलने की आदत अपनी नहीं बनाते हैं, तो बाद में आपको इस चीज़ को लेके प्रॉब्लम आएगी और आपको ये हैबिट डेवलप करनी ही पड़ेगी, क्योंकि विदाउट सेइंग नो आप आगे नहीं बढ़ सकते हो। इसी के साथ हम लोग बढ़ते हैं अपने पॉइंट नंबर थ्री की तरफ, eat your ice cream before it melts, means your time is limited, practice wisely. देखिए टाइम को आप इस्तेमाल कीजिए नहीं कीजिए वो तो गुजर जाने वाला है। सेम इसी तरीके से आप आइसक्रीम आप खाइए ना खाइए वो पिघल जाएगी, लेकिन आइसक्रीम को आप फ्रिज में रख सकते हो, टाइम को आप फ्रिज में नहीं रख सकते। तो आपको टाइम अपना बहुत अच्छे से यूटिलाइज़ करना है, बहुत अच्छे से इसको यूज़ करना है। तो प्रैक्टिस वाइजली का मतलब यहाँ पर ये है कि आपके पास दिन में चौबीस घंटे होते हैं, चौबीस घंटे में से आप दो से चार घंटे अपनी आर्ट की प्रैक्टिस के लिए निकाल सकते हैं। और वो दो से चार घंटे आपको बहुत सारी चीज़ें, सत्तर चीज़ें प्रैक्टिस करने की ज़रूरत नहीं है, एक दो चीज़ें पकड़ के चलिए जिनकी आपको प्रैक्टिस करनी है।
और वो प्रैक्टिस आपको इस तरीके से करनी है कि आप वो उसके अंदर ग्रोथ को मेज़र कर सकें। मीन्स कि पहले दिन आपने आंखें बनाई अच्छी नहीं बन रही है, एक हफ्ते बाद थोड़ी ठीक ठाक बन रही है, एक महीने बाद अच्छी बन रही है। तो इस तरीके से आप वो ग्रोथ उसके अंदर मेज़र कर सकें और अपने टाइम को यूटिलाइज़ कीजिएगा। बहुत सारी चीज़ों में आपको घुसने की ज़रूरत नहीं है। तो पहले अपना स्ट्रक्चर जो है, बेसिक जो है, वो उसको स्ट्रॉन्ग कीजिए, उसकी पहले अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिए। उसके बाद आप कोई भी मीडियम में काम कीजिए, आपको ईजिली आप उसमें अडेप्ट कर जाओगे। इसी के साथ हम लोग बढ़ते हैं पॉइंट नंबर टू की तरफ। Don't work for social media only. अब सोशल मीडिया से मतलब क्या है कि आप पेंटिंग बना रहे हो, बहुत अच्छी बात है, लेकिन आप सिर्फ और सिर्फ सोशल मीडिया पर पोस्ट करने के लिए पेंटिंग्स मत बनाइए, क्योंकि इसमें होता यह है कि आप सोशल मीडिया के लिए जब पेंटिंग्स बना रहे होते हो तो आपके मन में एक एक्सपेक्टेशंस जागने लगती हैं, एक एक्सपेक्टेशन के साथ वो पेंटिंग्स आप बनाते हो और फिर अब जब आप उन्हें पोस्ट करते हो, अगर वो एक्सपेक्टेशन आपकी पूरी हुई तो, तो बहुत अच्छा है, आपको और ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस होंगी, और वो पूरी नहीं हुई तो आपको डिसअपॉइंटमेंट होगी। लेकिन लॉन्ग टर्म में एक चीज़ की एश्योरिटी मैं आपको दे सकता हूँ कि आपको डिसअपॉइंटमेंट ही होगी इससे। तो सिर्फ और सिर्फ सोशल मीडिया के लिए आप पेंटिंग्स मत बनाइए, आप पेंटिंग्स को अपने हिसाब से बनाइए, आप किस तरीके से ग्रोथ करना चाहते हो। और एक चीज़, जब आप पेंटिंग बना रहे हो तो आप इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखें कि आपको मालूम हो कि ये मैं क्यों बना रहा हूँ। ऐसा ना हो कि बस आप बनाए जा रहे हो, आपको ये मालूम ही नहीं है कि मैं ये पर्टिकुलर चीज़ें क्यों कर रहा हूँ। आपको मालूम होना चाहिए कि मैं ये चीज़ या फिर ये पर्टिकुलर पेंटिंग क्यों बना रहा हूँ। इसी के साथ हम लोग बढ़ते हैं अपने पॉइंट नंबर वन की तरफ, जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। It's not a failure, it's part of the process. मेरे पास बहुत सारे लोगों के मैसेजेस आते हैं कि मैं स्केच बना रहा हूँ या फिर मैं बहुत अच्छे पोर्ट्रेट्स बनाना चाहती हूँ लेकिन मुझसे बन नहीं रहे हैं, मैंने एक दो बार ट्राई किया तो मैं बहुत डीमोटिवेट हो गई हूँ। और ये जो डीमोटिवेटेड वर्ड है ना, इसको बहुत ज़्यादा ग्लैमराइज कर दिया सोशल मीडिया ने। छः आठ साल पहले मैंने ये वर्ड इतना ज़्यादा कभी सुना ही नहीं था। खैर छः आठ साल पहले मैं बच्चा था, हो सकता है इस वजह से नहीं सुना हो, लेकिन अभी भी ये डीमोटिवेटेड होने जैसा कुछ इसमें है नहीं। मैं आपको क्लियरली समझाता हूँ। मान लीजिए ये एक बिगनर है, तो यहाँ पर हमारा लेवल है, ठीक है। तो आपने कुछ ट्राई किया, आपने कुछ भी Drawing बनाई, तो यहाँ से आप चले, तो वो Drawing अच्छी नहीं बनी तो आप थोड़ा सा नीचे आए, लेकिन आप बिल्कुल नीचे नहीं आए तो आप थोड़ा सा नीचे आए। तो फिर आपने दोबारा कुछ Drawing बनाई या पेंटिंग बनाई तो आपका लेवल यहाँ पर आया, तो आपसे वो अच्छी नहीं बनी, आप थोड़ा सा नीचे आए। लेकिन आपने फिर ऐसे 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 आप बनाते चले गए, तो यहाँ पर जब आप आए तो आपकी Drawing जो है बहुत अच्छी बनी। फिर आप यहाँ पर गए, तो इसी तरीके से आपकी Drawing जो है बहुत अच्छी होती चली गई। लेकिन इसके विपरीत आपने एक Drawing बनाई, आपसे अच्छी नहीं बनी, आप यहाँ पर हो, आप थोड़ा सा नीचे आ गए, लेकिन आपने एक महीने तक कुछ और Drawing नहीं बनाई, आप वापस से यहीं पर आ जाओगे। तो ये कंटिन्यूस प्रोसेस है जिसको आपको फॉलो करना पड़ेगा अगर आप चाहते हो कि आप अपनी आर्ट में इम्प्रूवमेंट लेके आओ।
तो इसमें फेलियर जैसा तो कोई क्वेश्चन ही नहीं है मेरे हिसाब से, तो ये पूरा एक एंजॉयमेंट है। आप इसको स्टेप बाय स्टेप मान के चलिए कि ये फेलियर नहीं है। जितने बार आप फेल हो रहे हो तो आप एक स्टेप चल रहे हो, आपको कुछ नई चीज़ें पता चल रही हैं, आपको अपनी गलतियाँ पता चल रही हैं, तो उस चीज़ को आप माइंड में रखिए। सो, काफ़ी लंबे अंतराल के बाद ये वीडियो लेकर के आया हूँ। सो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए Happy Painting. आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिएगा ताकि आप कोई भी वीडियो अपडेट मिस ना करें।
मित्रों, कोविड 19 की लड़ाई के खिलाफ देश पूरी तेजी से आगे बढ़ रहा है, लेकिन अभी लड़ाई खत्म नहीं हुई। और एक मंत्र हमें याद रखना है, दो गज की दूरी, मास्क है जरूरी। और अगर आपने वैक्सीन नहीं लगवाई है तो अपनी बाहू पर तो अपनी बाहू पर टीका लगवाएं और बाहुबली बन जाएं। टीका लगवाने के एक दिन में शरीर ऐसा अकड़ेगा, मजा आ जाएगा। दवाई के साथ ढिलाई नहीं, दवाई भी कढ़ाई भी, उसके साथ साथ एक कढ़ाई भी। कढ़ाई में थोड़ा मटर पनीर डालिए और पूरे परिवार के साथ घर में रह करके मज़े से खाइए।
इसी के साथ दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए Happy Painting. आपने मुझे इतना समय दिया उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया।